आज मैं आप सब के साथ क्रिस्पी मजएदा किंग फिश फ्राइ की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल वीकली लाइफ को ज़रूर सब्सक्राइब करें चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं फ्राइ फिश बनानी के लिए हमें चाहिए फिश मैने यहां पर किंग फिश लिया है आप कोई भी फिश ले सकते हैं चलिए फिश मैरिनेट कर लेते हैं सबसे पहले हम इसमें थोड़ा सा नम्मक टैलेंगे और नेक्स्ट हम इसमें टू टी जिंजर गालिक पेस्ट एट करें थोड़ी सी हल्दी एट करें वन टीस्पून रेड चिली पॉडर एट करें यहां पर मैंने रेडिमेड फिश मसाला यूज किया है जो के 4 टेबल स्पून है अगर आपके पास यह ना हो तो आप इसमें हाफ टीस्पून काली मिर्स पॉडर आप टीस्पून दन्या पोडर आप टीस्पून कियोमन पोडर आप टीस्पून गरम मिर्स ढालें गे ऑर वन टीस्पून कसूरी मीति दालेंगे थोड़ा सा इसको आज से मसल के डालेंगे नेक्स्ट हम इसमें चुटकी भर हिंग एड़ करेंगे और थोड़ा सब मस्टरड पेस्ट एड़ करें और अगर यह अवेलेबल ना हो तो इसको स्किप भी कर सकते हैं नेक्स्ट, इसमें 4 टीबल स्पून कॉंण फ्लोर के बढ़ान, थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल करके डह करें उच थौर पानी पानी के और फेस्ट उचछे से मिक्स ऐड़ा मैं यह वह बहुत ड्राइसा दिक रहा था तो मैंने यह एंपर थोड़ा और पानी पानी शप्रिंक तो हम इसको मारेने नार मेरिनेट होने के लिए रख दें गे। अब हाफेनार हो चुके हैं, ने यह को फ़्राइब कराओं, वन बैवन करके उन मचली के पिसे को तेल में दालेंगे और इसको अच्छे से फ्राइब करेंगे। अब हमारी फिश रेड़ी है देखिए दोनों तरफ से अच्छे से कोट हो चुकी है अब हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं आइसे ही हम बाखी सारे फिश के पिसिस को फ्राइ कर लेंगे तो इस तरहां से हमारी सुपर क्रिस्पी फिश फ्राइ बन के तैयार है उमीद है के आपको यह रेसिपी पसंद आई होंगी ज़रूर इसको ट्राय करें और मुझे कमेंट करके बताएं के आपकी फिश फ्राइ की रेसिपी कैसी बनी अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल वीकली लाइफ को लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करें चलिए फिर से मिलती हो एक नई रेसिपी के साथ जब तक के लिए अल्ला हाफिज